Torso का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Torso का अर्थ होता है धड़, धड़-प्रतिमा या कबंधमूर्ति। यानी कि जो धड़ होती है, धड़ का मतलब होता है कि जो हमारी गर्दन से नीचे का हिस्सा और जो हमारे शरीर का मेन हिस्सा होता है, यानी कि जो हमारा पेट है, छाती है या कमर है, जितने हिस्से में हमारे सारे मुख्य अंग होते हैं, यानी कि जैसे दिल हो गया, गुर्दे, किडनी, लीवर वगैरह, तो ये जो मुख्य हिस्सा होता है हमारे शरीर का, इस हिस्से को हिंदी में धड़ कहा जाता है और इंग्लिश में Torso कहते हैं। और इस धड़ धड़ की जो कोई मूर्ति होती है या कोई प्रतिमा बनाई जाती है तो उसको भी हम Torso कहते हैं। इसके अलावा किसी चीज़ की कोई अपूर्ण रचना होती है, यानी कि कोई चीज़ जो पूरी नहीं होती, यानी कि जिसमें एक तरीके से ये कहें कि सिर्फ धड़ है, सिर और पाँव नहीं है, तो ऐसी कोई चीज़ होती है या कोई बिगड़ी हुई रचना होती है तो उसको भी हम Torso कहते हैं। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि उसके धड़ पर गहरे घाव हो गए, तो आप कहेंगे he suffered gaping wounds to his torso. He suffered gaping wounds to his torso.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।